नमस्कार में दिवेद राधर 30 खबरों में आपका स्वागत है चली जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को मदुबनी के डीपियो सक्षा राधिस कुमार मिस्रा रवीवार से ही ला पता है उनके परिजन खोज कर ठक गए लेकिन कोई पता नहीं चल सका है अंत में पत्नी ने मुझपरबुर के अहियापुर थाने में केस दर्ज करवाई है पत्नी को संका है कि मेरे पती का किसी ने अन्य व्यक्ति के अनुसार इस साल पीए मोधी अमेरिका की राजकी यात्रा करेंगे और इसके लिए अमेरिकी अधिकारी लगातार भारती अधिकारियों के साथ बातचीत कर रहे है जिसमें यात्रा के कारेकर्मों पर बातचीत चल रही है मुख्यमंत्री नितीश कुमार कहा है कि उनके बार-बार के आगरा के बाद भी केजन सरकार पतना युनिवर्सिटी को सेंट्रल युनिवर्सिटी का दर्जा नहीं दे रहे हैं वहीं एक दौर में अटल भिहारी वासप्री ने नितीश कुमार का सुझाव मानते वे बिहार कॉलेज ओफ इंजिनियरिंग को एनाइटी का दर्जा दिया था एनाइटी पतना के अलुमीनी मीट में शामिल हुए नितीश कुमार ने कहा है कि हम भी वर्स 1973 में यहां से पास आउट हुए थे वर्स 1972 में परिक्चा आयोजित होनी थे लेकिन 16 महीने विलम होने के कारण परिक्चा वर्स 1973 में आयोजित पांच वक्त की नमाज परने के बाद भी कुछ भी कर सकते हैं उन्होंने कहा है कि इसलाम का मतलब सिर्फ नमाज परना है नमाज के बाद कुछ भी कीजिए सब जाया जैं फिर चाहे हिंदु लर्कियों को क्यों ना उठा लिया जाए बाबा रामदेव ने इसाइध धर्म पर भी हमला किया। राष दाने पटना से सते पुन्पुन में ऑक्सीजन वैन की कहानी काफी दिल्चस्प है। दरासल पुन्पुन के अकॉने गाव में असोक सिंग की पतनी को सांस लेने में दिक्कत होने पर यह सक्स ऑक्सीजन मैन बन गया और सोक सिंग अपने इलागे में पिछले 12 सालों से लगातार पौधार उपन का कारे कर रहे हैं साथी साथ लोगों से भी पर्यावरण बचाने की मुहीम में साथ आने की अपील करते हैं रास्टिय स्वर्म सिवक संग यानी RSS के प्रमुक मुहन भागवत ने समाज के जाती प्रदा पर जोड़दार प्रहार किया है उन्होंने कहा है कि पुजारियों ने समाज को जाती बना कर बाट दी गोपाल गंज के डीम जी का नहीं हात्या कान में सजा कार्ट पूर्व सांसद आनंद मोहन डर्विवार को 15 दिनों के पैरोल पर मंडल कारा सहर्षा से बाहर आये हैं दरसल उनकी पुत्री सुर्वी आनंद की शादी 15 फर्वरी को पटना में निर्धारित है इसके लिए उन्हें यह पैरोल मिला है दिकर्ज अतलीट और भारती ओलंपिक संकी अध्यफ पीटी उसा सनिवार को मीडिया के सामने रो पड़ी उन्होंने आरोप लगाया कि कीरल के कोजी कोर्ट जिले में स्थित उनकी अतलीट एकेडमी के कैमपस में अवैद निर्मान किया रहा है उन्होंने यह भी कहा है कि जब प्रबंदन ने इसका विरोध किया तो उनके साथ दुल व्यवार किया गया है बिहार सरकार के एक वरिष्ट अधिकारी ने पीटियाई भासा से कहा है कि G20 की बैठक इससे पहले मार्च के पहले सप्ता में होने वाली थी उन्होंने कहा है कि पटना में बैठक अस्तल पर अब तक कोई फैसला नहीं हुआ है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी रोग के पूर्ट प्रमुक और भारती खुफिया ब्यूरो के विशेश निजेसक रहे पास उनकी संगटन से संब्दित कई लिके तिहास है और देश को ऐसे लिके तिहास की जरूरत है पाकिस्तान के पूर्ब्राष्ट पति परवेज मुसरफ के निदन पर सशी थरूर ने ट्वीट के बाद राजितनीती में हंगामा है इसके साथी सोसल मीडिया ने उन्हें जमकर ट्रॉल कर दिया वहीं भाजपा ने भी उन पर जमकर निसाना साधा है सशी थरूर के ट्वीट पर भाजपा के साथ साथ आम लोगों भी भरक उठे हैं वही लोगों की इस प्रतिक्रिया पर नाराज कॉंग्रेस नेता ससी थरूर ने एक और ट्वीट किया और उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि मैं कैसे भारत में पला बरा हूँ जहां लोगों से उमीद की जाती है कि वे मरनने वाले व्यक्ति के बारे में अच्छी बाते करें mc कि सरकों का सुन्धरी करन भी किया जा रहा है फ्लावर टावर भी करनोट प्रेस मंटी बशार इंड्रीी सरकों पर लगाया है यसके .... मार्गों पर साइनेज को भी ठीक किया जा रहा है कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी आज करनाटक के दौरे पर पहुंचे मोदी मोदी ने बैंगलूरू में भारत उर्चा सप्ता दोजार थेश का उठ घाटन किया उन्होंने विविन डेवलाप्मेंट प्रोजेक्ट का सिल करनाटक में भी इसी साल विधानसवा चुनाव होने यहां अभी बीजेपी की सरकार है लोगसवा चुनाव के पहले बीजेपी करनाटक की सत्ता को हर संबग अपने पास रखने का प्रयास करने वाली है सरकार ने 2023-24 के आम बजट में नई कर वेवस्ता के तहत आयकर दाताओं को रहा देने के साथ वरिस नागरिकों के लिए भी बरी घोसना की है इसके तहत वरिस नागरिक बजट योजना में निवेश की अधिक्तम सीमा 15 लाग से बढ़ा कर 30 लाग रुपए कर दी गई है भारतिय रेलवे गुजरात की यतिहासिक दरवर दिखाने के लिए भारत गौरव डेलक्स AC टुरिस्ट प्रेन जलाने जा रहा है वाइबरेन गुजरात राजी की सांस्क्रेतिक और अध्यात्मिक विरासत को प्रदर्सित करने के लिए गरवी गुजरात यात्रा की शुरुवात होने जा रही है IRC-TC द्वारा संचालित या टुरिस्ट ट्रेन 28 परवरी को दिल्ली के सब्दर गंज रेलवे स्टेशन से आठ दिनों की यादरा पर रवाना होगी पर्याटकों की सुविदा के लिए गुरु ग्राम, रेवारी, डिंगस, फ्लोरा और अजमे रेलवे स्टेशनों पर चरने और उतरने के सुविदा मिलेगी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने बेंगलूरू में इंडिया एनरजी वीग दोजाथ 23 इवेंट में इंडियन ओल द्वारा विक्सित सोलर कोकिंग सिस्टम के ट्वीन कुक टॉप मॉडल का उगाटन किया है प्यम मोदी ने कहा है कि भारत तेरी से बर्ती हुई अर्च वेवस्ता भारत ने हर चुनोती को पार किया है गाउं गाउं तक इंटरनेट पहुचाया जा रहा है भारत पर दुनिया की नजर है P.M. Modi ने कहा कि हम सभी तुर्की में आयविनास कारी भुकम्ब को देख रहे हैं कई लोगों के मरने और नुक्सान की भी खबर है तुर्की के पास के देशों में भी नुक्सान की आसंका है भारत में अमेरिकी वीजा के लिए बैकलॉग को कम करने के प्रयासों के बाब्दूद अभी 500 दिनों से अधिक है भारत में अमेरिकी दूतावास ने रवीवार को कहा है कि जो भारती विदेश यात्रा कर रहे वे वहीं पर अमेरिकी दूतावास या वानेचे दूतावास में वीजा अपॉइन्मेंट ले कर कर सकते हैं जैसे अभी कोई भारती अभी थाइलेंड में है तो वह वहां के अमेरिकी दूतावास से अमेरिका के B1 और B2 वीजा के लिए अपॉइन्मेंट ले सकता है रूस से कच्चे तेल के आयात में पिछले कुछ महीनों में काफी वरोतरी देखी गई है भारत अब इसके साथ ही कुछ अन्य चीजों का आयात भी तेजी से बर रहा है इसमें धनिया पिछले कुछ समय में ही काफी तेजी से पकर चुका है खास बात यह है कि भारत परंपरागत रूप से रूस से धर्मल, कोईले और पेट्रोलियम पदार्थों का ही आयात करता है भारत के अधिकारिक वेपार डेटा से पदा चलता है कि रूस से धनिया के बीच का आयात चालू वित वर्ष के पहले आठ महीनों में साल दर साल 1313 प्रतिसत बढ़ कर 30,000 टंज से थोड़ा अधिक हो गया है भारत जोरो यातरा के बाद अब कॉंग्रेस जमो कस्मीर में हांस जोरो अभियान की तैयारी में जुट गई है अगले सब्ता से प्रदेश भर में इस अभियान के शुरुवात की जाएगी पार्टी के नेता और कारेकरता घरकर जाएंगे और राहूल गांदी की चिट्टी पहुचाएंगे प्रदेश सरकार चारधाम यातरा में यातरियों के सुविदा के लिए बद्रीनाथ वकेदारना धाम के निकत 50-50 बेट के अस्पताल खोलने जा रही है यहां आधुनी कुप कर्णों के साथे विशे सग्ये चकित्चकों की तैनाती की जाएगी यातरा के तोरान यहां चकित्चकों की कमी ना रहे इसके लिए उचाई वाले छेत्रों में तैनात चकित्चक ही यहां तैनात किये जाएंगे ब्रिटेन के प्रधान मंत्री रिसी सुनक ने भारत के राष्टे सुरक्षा सलाकार अजी डोभाल और उनके ब्रिटेस समक्ष टीम बाडो के बीच यहां कैबने कार्याला में हुई बैटक में शामिल होकर विसे संकेत दिये हैं दोनों देशों के NSA की सुक्रवार को हुई बैटक में सुनक ने रिखांकित किया कि ब्रिटेन वैपार रक्षा विज्ञान और प्रध्योगी की जैसे छेत्रों में रननेतिक राधेदारी को ससक्त करने का समर्तन करता है दोभाल वासिंटन की यात्रा के बाद ब्रिटेन के साथ वार्षिक वे पक्षी दननेतिक समबाद के लिए दन दन आये हैं उन्होंने इससे पहले अमेरिकी समगक्स जैक सुलीवन से भी इस तरह की वारता की थी सेना उट घोरे खचर की जगाब रोबोर्टिक उपकरनों का प्रियोग करेगी हाल में सेना ने सौ रोबोर्टिक खचरों की खरीद प्रक्रिया आरंब की है इसे पूल लॉजिस्टिक ड्रोन खरीद प्रक्रिया शुरू हुई थी इसके लिए भविस्य में सेना की अनिमल यूनिट जिसे रिमाउट विटनरी कॉप्स के रूप में भी जाना जाता उसका आकाट छोटा किया जाएगा Frontier गांधी के नाम से मसूर खान अब्दुल गफार खान की आज जैनती है Frontier गांधी और महात्मा गांधी एक दूसरे के बहुत करीब माने जाते थे दोनोंने मिलकर गंगा जमुनी तहजीब और हिंदु मुस्लिम एकता के लिए काम किया था सिमांध गांधी के नाम से मसूर अब्दुल गफार खान पहले गैर भारती है थे जिने भारत के सर्वोच नागरिक संबान से नवाजा गया राष्टी स्वेम सेवक संग अपनी मुस्लिम विरोधी छवी को तोरने और मुसल्मानों के एक तब्गे को अपने साथ जोडने की कोसिस के तहते समय संपर्क और संबाद का अभियान जारी रखे हुए है वहीं मुसलिम बुद्धे जीवी उलेमाओ की RSS के साथ हुई बादचीत के सिलसिले को मुसलिम संगटन बरकरा रखना चाहते है जमात इसलामे हिंद का मानना है कि बार में रहने वाले लोगों में भी बादचीत होती है हम तो यूद में भी नहीं है ऐसे में हमें उम्मीद है कि संग से बादचीत सकरात्मक परिनाम देगी अमेरिकी डिसर्च फर्म हिंडर्बर्ग के आरूपों से घिरे भारतिय उद्योगपती गौटब अधानी का अधानी ग्रूप एक सामाने ओडिट करने के लिए बिग फर्ड अकाउंटिंग फर्मों में से एक को न्यूक्त करेगा अधानी समू के पार्टनर टोटल एनर्जीज ने सुक्रवार को एक बयान में ये जानकारी शेर की है स्री लंका की 25 स्वतंदरता वर्सगाट के अफसर पर भारत ने स्री लंका में ग्रामीन परिवन सेवाओं को मजबूत करने के लिए 50 और बसे 100 पी है और संबंधित दस्ता वेज अधिकारिक तौर पर कोलंबो में भारते उच्चा यूक्त गोपाल बागले द्वारा राष्टपती रानिल विक्रम सिंगे को दिये गए थे अधानी मामले में Reserve Bank of India और LIC और SBI के रवाईये के खिलाफ प्रदेश कॉंग्रस ने सुमबार को सहीदी चौक जम्मू में प्रदर्शन किया गया प्रदेश कॉंग्रस की कारेकारी अध्यक्स रमना भला ने कहा है कि मोधी सरकार के सारे पर अधानी मामले को RBI और LIC दबाने का प्रियास कर रही है अधानी मामले को लेकर सुनिया कांधी ने कहा है कि करोडों गरीब और मध्यम वर्द के लोगों की महनत की कमाई को भी खतरा है क्योंकि जन्ता अपनी कमाई का बड़ा हिसा LIC और SBI जैसे भरोसे मन संस्थानों में पैसा जमा करती है और सरकार अपने चुने हुए दोस्तों की कमप्रियों में LIC और SBI जैसे संस्थानों को निवेश करने के लिए मजबूर करती है अब बड़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है आपने कभी अपने जीवनकाल में भुकम के ज़र के महसूस कीए हैं या नहीं आप अपना जवाब हमें हमारी कमेंट सेक्षन बॉक्स में लिख कर जरूर बताए आज के लिए इतना ही धन्यवाद